आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे Chicken Mushroom Dhaniwal Korma बना सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा क्रीमी और टेस्टी बनता है। आप ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, फर्स्ट टाइम आप देखेंगे ये। यहाँ हमने यूज़ किया है मशरूम का एक टिन, साथ में हमने लिया है चिकन आधा किलो। जो मशरूम है इसको हमने दो हाउस में काटा है और जो चिकन है ये बोनलेस हमने किया है, ये देखिए। तो दानवल भी आप यूज़ करेंगे धनिया, और जो यहाँ पे किंग्स के क्रिस्पी फ्राइड अनियन है वो हमने इस रेसिपी में यूज़ किए हैं, और हमने यूज़ किया है यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल भी कुकिंग के लिए। तो सबसे पहले जो हमारे पास पैन है उसमें लेंगे पानी हल्का सा, डाल देंगे हल्दी आधी छोटी चम्मच। उबाल आने के बाद इसमें आप डाल दीजिएगा मशरूम्स। एक उबाल आने के बाद ये पानी फेंक के मशरूम को धोएंगे ठंडे पानी से और दो हिस्से में काट देंगे आप। हम लेंगे मस्टर्ड ऑयल एक फ्राइंग पैन में, और जब इसमें स्मोक निकल जाएगी और ये गर्म हो जाएगा तो आप डाल दीजिएगा इसमें मशरूम जो आपने हल्दी वाली पानी से निकाले हैं और उनको दो हाफ्स में काटा है। मशरूम को आपको तब तक फ्राई करना है जब तक ना ये ब्राउन कलर के हो जाएंगे। तो ये देखिए मशरूम को हमने फ्राई कर दिए है। अब फ्राई करके इसको निकाल के रखेंगे प्लेट पे। सेम मस्टर्ड ऑयल में आप फ्राई करेंगे चिकन। चिकन को भी आप तब तक फ्राई करेंगे जब तक ना इनमें ब्राउन स्पॉट्स आ जाएंगे, और हर तरफ से चिकन को आपको फ्राई करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं चिकन में ब्राउन स्पॉट्स आ चुके हैं और ये अब फ्राई हो चुका है। ये भी आप निकाल के रख देंगे प्लेट पे। इसके बाद हमने लिया है आधा किलो दही या जामदूध और इसको फेंट करके डाला है विस्क करके एक पैन में। जब तक उबाल आएगा आप स्टर करेंगे। फिर एक दालचीनी डाल दीजिए, दो बड़ी इलायची बुडल, तीन से चार लौंग रंग, पाँच से छः छोटी इलायची निचल। स्टर करते रहेंगे। इन स्पाइसेस के बाद डाल देंगे आप घी या घी दो बड़ी चम्मच। घी से मेन wazwan फ्लेवर आएगा इसमें आपको। फिर डाल देंगे हम इसमें घी ऐड करने के बाद पहले मिक्स करेंगे, फिर डाल देंगे नमक टेस्ट के हिसाब से, फिर जिंजर पाउडर या शौंठ आधी छोटी चम्मच, फेनल सीड पाउडर या बादाम एक छोटी चम्मच, हल्दी या लेदर एक पिंच आपको ऐड करनी है, और जिंजर गार्लिक का पेस्ट एक चम्मच। हल्दी एक पिंच सिर्फ इसलिए ऐड करनी है ताकि हल्दी का ज़्यादा फ्लेवर ना हो, ओवर पावर ना हो हल्दी का फ्लेवर, और कलर भी अच्छा सा येलो कलर का आ जाए। यहाँ पे देखिए जो दही है वो तैयार है। इसमें आप डाल देंगे अब हम किंग्स के क्रिस्पी फ्राइड अनियन। ये फ्राइड अनियन ऑलरेडी है, आपको ये फ्राई नहीं करने पड़ेंगे। और अगर आपको अनियन पील करना, छीलना अच्छा नहीं लगता आंसू आने की वजह से, और आपको बहुत क्विक रेसिपी बनानी है, तो ये काफ़ी अच्छे हैं और टेस्टी भी हैं क्योंकि ये ऑलरेडी क्रिस्पी फ्राई किए गए हैं जिसे प्राण करते हैं। तो ये हम यूज़ करेंगे यहाँ पे किंग्स का। आप इसमें लिंक नीचे देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आप ख़रीदना चाहें, यूज़ करना चाहें तो लिंक नीचे देकर है, आप इनकी वेबसाइट से भी ले सकते हैं। ये ये देखिए हमने अनियन के साथ थोड़ा सा दही को और कुक किया। फिर डाल देंगे इसमें हम फ्राइड चिकन।
फ्राइड चिकन ऐड करने के बाद हम हल्का सा इसको फिर से दही के साथ इस तरीके से कुक करेंगे और फिर उसके बाद डाल देंगे आप फ्राइड मशरूम। मशरूम और चिकन को दोनों को आप मिक्स करेंगे जामदूध के साथ जो हमने तैयार किया है दानवल कोरमा का, ताकि फ्लेवर्स थोड़े से दही के और मसालों के आ जाए। फिर डाल देंगे आप तीन कप पानी। पानी ऐड करने के बाद हम मिक्स करेंगे इसको। तो ये देखिए मिक्स कर रहे हैं अच्छे से हम। इसके बाद दानवल कोरमा है, दानवल या कोरिएंडर तो जाना ज़रूरी है। इसमें हम एक हैंडफुल डालेंगे कोरिएंडर या धनिया दानवल का। अब हम इसको रिड्यूस होने देंगे करी। यहाँ पे देख सकते हैं आप करी रिड्यूस हो चुकी है। आप चाहे तो और एक हैंडफुल जो है डाल सकते हैं इस धनिया का या दानवल का, क्योंकि बहुत अच्छा फ्लेवर देता है ये। यहाँ पे हमने डाल दिया है फिर से दानवल इसमें। अब हम इसको फिर लिड से कुक कर, करेंगे एक उबाल आने तक और जो ये Chicken Mushroom Dhaniwal Korma है ये तैयार है। ये रेसिपी I am sure आपने फ़र्स्ट टाइम देखी होगी। ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप ज़रूर ये ट्राई कीजिएगा। इसको गर्म सर्व किया जाता है चावल के साथ गरम गरम और आप ये रेसिपी बनाकर हमें फीडबैक सेंड कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा और हमें फीडबैक सेंड कीजिए हमारे फेसबुक और यूट्यूब पे। और ये रेसिपी ट्राई करने के बाद कमेंट्स में लिखिएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी।